हाँ तो बच्चो देखो आज हम लोग क्या करेंगे यह जो फ्लेश कार्ड है इससे फलों का पर्चे कर लेंगे ठीक है फ्रूट इंट्रोडक्शन कर लेंगे ठीक है चलो देखो इदर यह जो है यह आम है क्या है यह इंगलिश में इसको क्या कहते हैं नैंगो, और ये कैसे color का है पीला और खाने में ये कैसा होता है मीठा मीठा होता है दूसरी चीज क्या है एपल, same ये जो उपर वाली लाइन में है ये वो वाले fruits हैं जो सब फेमास है वैल नोन fruits है जिसको हम जानते हैं अच्छी तरीके से ठीक है तो ये है एपल ठीक है इसका कलर कैसा है लाल ठीक है लाल कलर है इसका ठीक है और जब हम इसको काटेंगे तो अंदर से ये कैसा निकलेगा सफेज सफेज कैसा निकलेगा और ये होता कैसा है स्वाद कैसा होता है इसका मीठा होता है कैसा स्वाद होता है इसका मीठा ठी क्या है यह केला सभी ने घाय यह कर Camera इसका और अगर हम इसको चीलेंगे तो अंदर कैसा होगा यह चील के और इसका कैसा है यह यह और फिला इसको जूस भी पीते हैं पीते हैं चलो next क्या है क्या है next इसको English में क्या कहते हैं ग्रेप क्या कहते हैं इंगलिश में और यह है किस कलर के खाने में कैसे होते हैं यह मीठें चलो अब सेटेंड डो में आजाते एन वाले फूट से फोड़े से छ पॉपिलर है ठीके पॉपिलर प्रिस्ट कम झोड़े पॉपिलर है यह खाहिते हैं ए पर संकत मि थे पहसंत को सारी लोग औकर क्लर ठीक है डाइजेशन के लिए अच्छा होता है यह वाबा यह क्या है हिंदी में क्या कहते है इसको क्लर कैसा है इसका कैसा कलर है इसका खाने में स्वाद कैसा होता है इसका मीठा होता है जेक्स बन क्या है वाटर मेलन क्या है हिंदी में बोले तो क्या होता है क्या होता है हिंदी में तर्बूज खाया है सभी ने उपर से कैसा होता है उपर कैसा होता है हरा कैसा होता है अंदर कैसा होता है लाल होता है ठीक है मीठा होता है खाने में ठीक है इसमें पानी बहुत ज़्यादा होता है ठीक है नेक्स्ट क्या है स्वीट लाइम स्वीट लाइम मीज क्या होता है मौसमी क्या होता है मौसमी का जूस पिया है आप सबने अच्छा स्वीट मतलब मीठा लाइम मतलब नीबू जैसा ठीक है जो दिखने में नीबू जैसा लगे पर मीठा हो इसलिए उसको कहते है स्वीट लाइम ठीक है और जो लाइम यानि लेमन होता है स्वीट लाइम क्यों हाई क्यों कि यह मीठा होता है ठीक है उसके बाद क्या है घारिवूत गया यह लाई ईए मस्क मेलान इसको तंब क्या बोलते हैً मस्क मेलान- क्या बोलते हैं खाया है कैसा होता है चलो next पर आजाओ थार्ड लाइन जो है उसमें देखो क्या है यह वाले वह फूर्ट है जो आप लोगोंने खाये हैं पर आप लोग इनके नाम नहीं जानते हैं ठीक है almost क्या होता है कि यह जो है इनके name popular नहीं है इसलिए आपके second, third और fourth row में ऐसे ही fruits है ठीक है तो देखो इधर peer, peer means क्या होता है नास पाती, क्या होता है नास पाती, color क्या है इसका हरा color क्या है स्वाद कैसा होता है इसका खटा, मीठा, मिला के होता है ना ये बता, strawberry, क्या है ये strawberry है, ठीक है, color क्या है इसका, लाल, लाल कलर है और ये अकेला ऐसा fruit है, जिसके बीज उपर होते हैं, ये देखो छेद छेद दिख रहे हैं इसमें ये बीज है, ठीक है एक यही अकेला फ्रूट है जिसमें बीज यहां होते है ठीक है अच्छा इसके बाद यह क्या है अना इंग्लिश में हम इसको क्या कहेंगे पॉमी ग्रेनेट क्या कहेंगे इसके दान होते इन को खाते आपने से तो होता है इससे इस्सें क्या होता है टुल गुला जाता है ठीक है नेस्ट हो सकता है आप मेंसे किसी स्वाज़ किसी ने खाया है इसका स्वाद मीठा होता है एक सल आड़ रहती है इस पाल या होती है ठीक है या ड्यकोरेशन में एक स्ञाजताब किया है क्पाइने ऐस की CP बोलते हैं अनानास क्या बोलते हैं लीची इसका कलर कैसा है पीला कौन बोलना है लाल कलर है इसका ठीक है अंदर से कैसी है ये खाने में कैसी होती है यह जिसने ख्राइए उसको पता है कि यह मीठी होती है पर जिसने नहीं ख्राइए उसके लिए बतादें कि यह मीठी होती है लेक्स है सेपोर्ट असालो इसको खाया है सब इसका क्लर कैसा ब्राउन कलर का हो relig además उसके वाद आनो अलु मुखारा प्लममी इसका होता है यह प्लब कलर को दिंग सब्सक्राइब में और यह दर क्राइब आपके इसके अपरिकोट मुखानी यह लिस्ट पॉपुलर है इसको तो किसी नहीं निखाया होगा ठीक है तो यह जो फ्लेश कार्ट थे इससे हमने फ्रूट्स का इंट्रोडक्शन लिया उसका कलर उसका टेस्ट ठीक है सब कुछ ठीक है आया सबको समझ में